नमस्कार दोस्तों, आज के प्रोग्राम में हम डिस्नी प्लस हॉटस्टार पर 24 दिसंबर को रिलीज हुई फिल्म अतरंगी रे की समीक्षा करेंगे। फिल्म में मुख्य भूमिका अक्षय कुमार, धनुष और सारा अली खान ने निभाई है। फिल्म का निर्देशन आनंद एल राय ने किया है। फिल्म की कहानी एकदम फ्रेश है और फिल्म पटना के सीवान से शुरू होकर दिल्ली में खत्म होती है। रिंकू अपने प्रेमी के साथ 21 बार भाग चुकी है, लेकिन हर बार वह अपनी नानी के गुंडों के द्वारा पकड़ ली जाती है। रिंकू की नानी उसकी भागने की आदत से परेशान हो चुकी है। वह रिंकू से छुटकारा पाना चाहती है। इसके लिए उसने तय किया है कि रिंकू की शादी किसी दूसरे राज्य के लड़के से करा देगी और इस तरह वह रिंकू से छुटकारा पा जाएगी। अब बिहारी अंदाज में दूल्हे की तलाश शुरू होती है। विशु जो कि मूल रूप से मद्रास का रहने वाला है, वह अपने प्रोजेक्ट के काम से सीवान आता है। जाहिर सी बात है, अब दूल्हे की तलाश खत्म हो गई। यहाँ रिंकू की नानी विशु से जबरन रिंकू की शादी करवा देती है। शादी के बाद उन्हें ट्रेन में बैठाकर दिल्ली रवाना कर देती है। रिंकू और विशु दोनों इस शादी से नाखुश हैं और तय करते हैं कि दिल्ली पहुंचकर वो दोनों अपने अपने रास्ते हो लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं होता है। जैसा कि आपने अन्य बॉलीवुड फिल्मों में देखा होगा, फिल्म लव ट्रायंगल है। फिल्म में अक्षय कुमार की काफी लेट एंट्री होती है। वे फिल्म में हैं भी और नहीं भी। फर्स्ट हाफ में फिल्म काफी धीमी चलती है और बोरिंग भी लगती है। कहीं-कहीं पर कुछ सीन्स को स्किप करने का भी मन करता है, लेकिन सेकेंड हाफ मनोरंजक है। एक्टिंग की बात करें तो रिंकू के किरदार में सारा अली खान किसी एंगल से बिहारन नहीं लगती हैं। उनकी भाषा तो फूहड़ है, लेकिन उसमें बिहारी एसेंट नहीं है। अपने पिता से बड़े अक्षय कुमार के साथ उनकी जोड़ी मैच नहीं करती है, लेकिन यह कहानी की डिमांड थी, इसलिए अक्षय के साथ उनकी जोड़ी को मैच कराया गया है। वहीं धनुष ने विशु का किरदार अच्छे से निभाया है। पूरी फिल्म में उनकी एक्टिंग काबिले तारीफ है। वह हिंदी में तो बोलते ही हैं, लेकिन तमिल में बोलते समय उनकी एक्टिंग में ज़्यादा निखार आ जाता है। फिल्म में अक्षय कुमार की काफ़ी लेट एंट्री है। वे अपनी मर्जी से आते हैं और अपनी मर्जी से चले जाते हैं। वह इस तरह का रोल ओ माई गॉड में भी निभा चुके हैं। तीन मिनट के ट्रेलर में अक्षय कुमार की एंट्री डेढ़ मिनट बाद होती है, यानी आधा ट्रेलर खत्म होने के बाद। फिल्म में भी अक्षय कुमार की एंट्री इंटरवल से थोड़ा पहले होती है। उन्होंने यह फिल्म, क्योंकि यह मेरी समझ से परे है, लेकिन उन्होंने सज्जाद के कैरेक्टर को खूब एंजॉय किया है। फिल्म लव ट्रायंगल है, बिहार और तमिल से शुरू होकर दिल्ली में जाकर खत्म हो जाती है। ऐसे में फिल्म ना तो बिहार की हो पाई है और ना ही तमिल की। फिल्म दिल्ली में आकर आम हिंदी फिल्मों की तरह समाप्त होती है। यह फिल्म देखने से पहले मेरे मन में ख्याल आ रहा था कि अब कोरोना वायरस का असर थिएटर पर कम हो रहा है, ऐसे में फिल्में सिनेमाघरों में रिलीज हो रही हैं, तो अक्षय कुमार की यह फिल्म सिनेमाघरों में क्यों नहीं रिलीज हुई। लेकिन फिल्म देखकर मेरी सारी दुविधाएं दूर हो गईं।
अच्छा हुआ यह फिल्म सिनेमाघर में रिलीज नहीं हुई, वरना दर्शक इंटरवल से ही भाग जाते। ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने पर दर्शक दो घंटे पंद्रह मिनट की फिल्म को एक घंटे में भी देख सकते हैं। अगर आप फिल्म देखने का मन बना रहे हैं तो कोई अन्य फिल्म ज़्यादा बेहतर होगी। फिल्म की कहानी फ्रेश होने के बावजूद असरदार और मनोरंजक नहीं है। फिर भी अगर आप अतरंगी फिल्म देखना चाहते हैं तो फैसला आपका है। आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करिए। नमस्कार।